बच्चों, हम लोग क्वेश्चन आज सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर 2.46, ठीक है। तो क्वेश्चन में देखिए क्या कह रहे हैं, कोई बड़ा ही आसान सा क्वेश्चन है। यहाँ पे देखिए क्या कह रहे हैं, nitrogen laser produces a radiation at a wavelength of 337.1 nanometre. मतलब जो नाइट्रोजन की एक लेजर है वो क्या प्रोड्यूस करती है, इतने वेवलेंथ की रेडिएशन एक प्रोड्यूस करती है। और if the number of photons, यानी इतने फोटॉन्स अगर इमिट होते हैं पाँच पॉइंट छः दस की घात चौबीस, तो कैलकुलेट करना है the power of his laser. तो हमें लेजर की क्या कैलकुलेट करनी है, पावर को कैलकुलेट करके बताना है। चलिए सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग लिख लेते हैं जो जो हमें दिया हुआ है। तो हमें क्या दी हुई है, लैम्डा दी हुई है। लैम्डा कितनी दी हुई है, तीन सौ सैंतीस पॉइंट एक नैनोमीटर, यानी ये क्या है हमारी वेवलेंथ है, ठीक है। अब नैनोमीटर में दी, हम जानते हैं एक नैनोमीटर में कितने मीटर होते हैं, तो दस की घात माइनस नौ मीटर होते हैं। तो हमने क्या करा, हमने नैनोमीटर की जगह लिख लिया दस की घात माइनस नौ मीटर। समझ में आया। और हमें क्या दिया हुआ है कि कितने फोटॉन इमिट होते हैं, तो number of photons emitted equal to कितना हो जाएगा, ये हमें दिए हुए इतने फोटॉन्स इमिट होते हैं, यानी फाइव पॉइंट सिक्स टेन की पावर ट्वेंटी फोर, इतने फोटॉन क्या होते हैं, इमिट होते हैं। अब देखिए, अगर हम बात करें कि एक फोटॉन की एनर्जी, यानी एनर्जी ऑफ वन फोटॉन कितनी होती है, तो ये होती है हमारी एच न्यू, ठीक है। एच क्या होता है, प्लैंक कांस्टेंट, न्यू क्या होती है, फ्रीक्वेंसी। हम जानते हैं न्यू इक्वल टू क्या होता है, सी अपॉन लैम्डा। तो इसी की जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, एच सी अपॉन लैम्डा। तो ये है एनर्जी ऑफ वन फोटॉन, यानी एक फोटॉन की हमारी क्या है, एनर्जी है। अगर हम बात करें कि कितने फोटॉन निकल रहे हैं, तो इतने फोटॉन्स निकल रहे हैं। एक फोटॉन की एनर्जी इतनी, तो इतने फोटॉन्स की कितनी एनर्जी होगी, तो इतने फोटॉन्स की एनर्जी, यानी एनर्जी ऑफ इतने फोटॉन्स जो कि इतने फोटॉन्स इमिट हो रहे थे, वो कितनी हो जाएगी, वो हो जाएगी इतने मल्टीप्लाई, यानी फाइव पॉइंट सिक्स टेन के twenty four multiply H C upon lambda. समझ में आया। एक फोटॉन की एनर्जी इतनी थी, इतने फोटॉन निकल रहे थे, तो इतने फोटॉन की एनर्जी कितनी हो जाएगी, इतने गुणे एक फोटॉन की एनर्जी, यानी एच सी अपॉन लैम्डा। अब एच की वैल्यू देखिए, हमें क्या, हमें पता है कि ये रहा हमारा क्या, फाइव पॉइंट सिक्स टेन की पावर ट्वेंटी फोर। एच क्या होता है हमारा, प्लैंक कांस्टेंट होता है, इसकी वैल्यू क्या होती है, six point six two six ten की power minus thirty four joule into second. और हमारी सी क्या होती है, वेलोसिटी ऑफ लाइट, ये वैल्यू क्या होती है, थ्री इंटू टेन की power eight metre per second. Lambda हमें निकाली है, ये कितनी दी हुई है, कितनी दी हुई है, थ्री पॉइंट थ्री सेवन, तो हमने रख दिया अपॉन में three point three seven into ten की power minus nineteen, minus nineteen नहीं, यहाँ पे क्या होगा, माइनस नाइन होगा, ठीक है, ये हमारा होगा माइनस नाइन, ये हमारी क्या है, वेवलेंथ है, माइनस नाइन मीटर, क्योंकि एक नैनोमीटर में माइनस नाइन मीटर होता है। तो अपॉन में हम क्या कर देंगे, कैलकुलेशन कर लेंगे, ये सब हम हटा लेते हैं पहले, ये हम कैलकुलेट कर लेंगे।
तो कैलकुलेशन हम लोग करते हैं। देखिए तो 5.6 है, ये टेन की पावर ट्वेंटी फोर लिख ले फाइव पॉइंट सिक्स टेन की पावर ट्वेंटी फोर है ये, और टेन की पावर ट्वेंटी फोर, ये टेन की पावर माइनस थर्टी फोर तो मल्टीप्लाई पावर ऐड होती है तो टेन की पावर ट्वेंटी फोर माइनस कितना हो जाएगा थर्टी फोर, मल्टीप्लाई पावर ऐड होती है तो कितना हो जाएगा प्लस का एट, साथ में क्या है multiply six point six two six joule है इंटू सेकेंड है, और ये क्या है three into three metre per second. नीचे क्या है तीन सौ सैंतीस पॉइंट एक टेन की power minus nine metre. Metre से मीटर क्या हो जाएगा कैंसिल हो जाएगा, सेकंड सेकंड क्या कैंसिल हो जाएगा, जूल में आंसर आ जाएगा। तो इसको हम सॉल्व करते हैं तो ये हो जाएगा चौबीस में से चौंतीस गया बचेगा माइनस का दस, दस में से आठ जाएगा कितना बचेगा दो, दस की घात कितनी आ जाएगी माइनस का दो। ये है पाँच पॉइंट छः, पाँच पॉइंट छः को तीन से गुणा कर लें, पाँच पॉइंट छः को मल्टीप्लाई कर लिए थ्री से कितना आ जाएगा थ्री सिक्स एट्टीन का एट, वन आया, तीन पच्चीस पंद्रह और एक सोलह, एक के बाद पॉइंट है, एक के बाद पॉइंट लगा दिया। फिर किससे मल्टीप्लाई कर लेते हैं छः पॉइंट छः दो छः, छः अठारह अड़तालीस का आठ से लगा चार, छः छंग छत्तीस, चार चालीस का जीरो से लगा चार, छः कम छः चार दस, तो अट्टीस सोलह का छः से लगा एक, सोलह दूनी बत्तीस और एक तैंतीस। इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा आठ, ये ज़ीरो ज़ीरो एक गुणे मल्टीप्लाई क्रॉस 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 लगा देंगे हम लोग, कितना हो जाएगा, फिर सिक्स बार ले जाना है तो आठ हो जाएगा ज़ीरो ज़ीरो एक, आठ का आठ हो जाएगा, छः का छः हो जाएगा, तीन ग्यारह का एक लगा एक हो जाएगा, एक एक दो तीन पाँच आठ तेरह का तीन हासिल लगा एक हो जाएगा, एक का एक, एक का एक, एक का एक। अभी पॉइंट कितने के बाद है तीन और एक चार के बाद पॉइंट है, तो तीन एक चार यानी यहाँ पे पॉइंट आ जाएगा। ये आ गया हमारा एक सौ ग्यारह पॉइंट तीन एक छः आठ, दस की घात माइनस दो, माइनस दो ऊपर लाएंगे, ये वाला ऊपर लेंगे कितना हो जाएगा दस की घात नौ जूल में आंसर आएगा हमारा। नीचे क्या तीन सौ सैंतीस पॉइंट एक। तो क्या कर लेते हैं हम लोग, ये मल्टीप्लाई पावर ऐड होती है, नौ में से दो चले जाएगा, नौ में से दो चले जाएगा कितना हो जाएगा सात, तो प्लस के साथ पावर आ जाएगी हमारी। और इसको हम लोग कर लेते हैं डिवाइड, तो ये हमारा क्या है, ये इसको हम इतना मान लें एक सौ, इसको हम मान सकते हैं एक सौ ग्यारह पॉइंट तीन और ये तीन सौ कितना सैंतीस, तीन सौ सैंतीस पॉइंट एक, पॉइंट से पॉइंट क्या हो जाएगा हट जाएगा, तो डिवाइड कर लीजिए। <clears throat> तो ये हमारा है तीन तीन सात एक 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 तीन, तो पॉइंट लगा लीजिए, ज़ीरो बढ़ा लिए कितनी बार चला जाएगा, और चार तीन बारह ज़्यादा होता है तो तीन बार ले जाइए, तो तीन एकम तीन हो जाएगा, तीन सत्ते इक्कीस का एक हासिल लगा दो, तीन तीन नौ दो ग्यारह का एक हासिल लगा एक, तीन तीन नौ और एक दस, दस में से तीन कितना बचा सात, दो में से एक कितना बचा एक एक में से एक कितना बचा ज़ीरो, एक में ज़ीरो कितना बचा एक। पॉइंट लगाइए, क्या बढ़ा लें ज़ीरो, कितनी बार चला जाएगा? लगभग चला जाएगा तीन बार तो आ जाएगा दस, एक एक, तीन, दस में से तीन का कितना बचेगा सात, छः में से एक कितना बचेगा पाँच क्रॉस लग जाएगा। पॉइंट लगाइए, क्या बढ़ा लें ज़ीरो, अभी भी कम है वैल्यू तो ज़ीरो इधर बढ़ाएँगे तो इधर ज़ीरो लग जाएगा। अब कितनी बार चला जाएगा ये? ये अप्रॉक्स एक बार चला जाएगा। तैंतीस इकहत्तर, ठीक है, ये तो हो जाएगा। तो ये लगभग हम लोग इतना लिख लेते हैं कि क्या हो जाएगा हमारे पास आया है ज़ीरो पॉइंट तीन तीन ज़ीरो एक गुणे दस की घात सात जूल। इसको हम क्या करें, दस की घात सात जूल है, अगर पॉइंट हम एक कदम यहाँ पे लिए तो एक हो जाएगा तीन पॉइंट तीन ज़ीरो एक एक मल्टीप्लाई एक पावर क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, दस की घात कितना बचेगा छः जूल। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा तीन पॉइंट तीन ज़ीरो एट टू टेन की पावर सिक्स जूल। अब देखिए ये आए energy of photons, energy of कितने फोटॉन, जितने फोटॉन्स एमिट हो रहे थे फाइव पॉइंट सिक्स टेन की पावर चौबीस के फोटॉन की जो एनर्जी है वो इतनी है, ठीक है। हम जानते हैं जितने फोटॉन निकलेंगे उतनी तो पावर होगी, ठीक है। तो एनर्जी जो हमारी पावर ऑफ लेज़र है, पावर ऑफ लेज़र वो किसके इक्वल होगी, एनर्जी ऑफ फोटॉन्स के, यानी जितने फोटॉन्स एमिट हो रहे हैं। तो एनर्जी ऑफ फोटॉन्स कितनी है, थ्री पॉइंट थ्री इंटू टेन की पावर सिक्स जूल। तो पावर ऑफ द लेज़र कितनी हो जाएगी, तो power of the laser is three point three three ten की पावर सिक्स जूल। ये थ्री थ्री लिखा, ये कितना हो जाएगा थ्री पॉइंट थ्री ज़ीरो एक दस के बाद छः जूल। समझ में आया? देखिए हमसे कह रहे थे कि इतने फोटॉन इमिट हो रहे हैं तो उसकी पावर बतानी है, तो फोटॉन की हमने एनर्जी निकाल ली उतने फोटॉन्स की, और जो फोटॉन की जो एनर्जी होगी वही तो पावर ऑफ लेज़र होगी, तो वही power of laser equal to energy of photons हो गया। और एनर्जी ऑफ फोटॉन्स कितने जो इमिट हो रहे थे उनकी एनर्जी कितनी थी, इतनी थी, तो पावर ऑफ द लेज़र कितनी हो जाएगी, कितनी हो जाएगी। होपफुली सोल्यूशन समझ में आया आपके, समझ में आया वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।